नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, टाटा स्टील मास्टर्स के आठवें राउंड में अंततः भारत के डी गुकेश को एक जीत जो है वो मिल ही गई। उन्होंने ईरान के परहम मकसूदलू के साथ एक रोलर कोस्टर गेम, मतलब एक ऐसा गेम जो कभी इस तरफ कभी उस तरफ झुकता रहा और पर अंततः गुकेश जीते। गुकेश इस टूर्नामेंट में चार मुकाबले हार चुके हैं। हालांकि वो चार मुकाबले कोई छोटे खिलाड़ियों से नहीं हारे हैं, डिंग लीरेन से हारे हैं, अनीश गिरी से हारे हैं, वेस्ली सो से हारे हैं और करवाना से हारे हैं। लेकिन हार हार होती है और वो आपको जो है आपके आत्मविश्वास पर धक्का देती है। और ऐसे में खुद पर भरोसा रखना कि नहीं मैं जीत सकता हूँ और अपना बेस्ट ट्राई करना, यही गुकेश की ताकत है। एक एक और बात मैं बोलूँ कि अर्जुन को भी कल अपनी लगातार दूसरी हार का सामना करना पड़ा छः ड्रॉ के बाद, और Praggnanandhaa कल हारे। एक मैं सबसे बड़ी बात अपने दर्शकों को भी बताना चाहता हूँ कि देखिए, ये लड़के सोलह, सत्रह, अठारह साल के हैं। इनको पहली बार, एक्चुअली पहली बार रियल जो वर्ल्ड क्लास प्लेयर है उनके साथ खेलने का मौका मिला है। और ऐसा नहीं है कि आ, सारे के सारे कोई बहुत ख़राब कर रहे हैं। Praggnanandhaa सत्ताईस सौ के करीब जा रहे हैं, वो तो अच्छा ही कर रहे थे इस टूर्नामेंट में। अर्जुन ने सारे बड़े प्लेयर से ड्रॉ खेले और फिर लास्ट के अभी ये दो मैच हारे। बट ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ये खिलाड़ियों को पहली बार एक्सपोजर मिल रहा है वर्ल्ड के बेस्ट प्लेयर्स के सामने इस एज में। तो आपको अंदाज़ा नहीं है कि आने वाले एक दो साल में ये कैसे ग्रो करेंगे। इनको जो अब अपनी तैयारी में शायद थोड़े कुछ बदलाव लाने पड़े, कुछ और बेहतर करें, बट कुल मिला के मुझे लगता है ये भारतीय शतरंज के लिए कमाल की बात है कि तीन टॉप के भारतीय खिलाड़ी जो है फिलहाल इस टूर्नामेंट में खेल रहे हैं। तो खैर अब आते हैं गुकेश के ऊपर, जो काफ़ी ख़राब टूर्नामेंट जा रहा था, लेकिन अंततः जो है उन्होंने एक बेहतरीन जीत हासिल की है। बेहतरीन इसलिए कि इस वाली जीत में ना लास्ट तक बहुत पेशेंस की ज़रूरत थी। आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर गुकेश डी फोर से यहाँ पर गुकेश ने शुरुआत करी, वाइट पीसेस से गुकेश खेल रहे थे। परम ने नाइट एफ सिक्स खेल करके यहाँ पर जवाब दिया। ओके, गुकेश ने कंटिन्यू किया C four, E six, knight F three, Nimzo Indian ओपनिंग। और आप यहाँ पर क्या उम्मीद करते हैं, या तो क्वींस इंडियन में कोई चला जाए बी सिक्स करते हुए, और या फिर डी फाइव करे। इंतज़ार करना होगा क्योंकि अपोनेंट ने नाइट एफ थ्री खेला है। Even bishop B four check जो है वो भी यहाँ पर काम कर सकती है। बट यहाँ पर परहम खेलते हैं एच सिक्स, और ये एक्चुअली में बहुत ही रेयर खेला जाता है, लेकिन परहम के लिए रेयर नहीं है। परहम ने इसको खूब खेला है। परहम ने इसको मामेदरो के खिलाफ खेला है, परहम ने इसको वेस्ली सो के खिलाफ खेला है, रज्जबो विदित को तो हराया है उन्होंने इस लाइन में। गुकेश को भी वो एक बार जो है वो हरा चुके हैं इस लाइन में। तो गुकेश को भी पता था इस लाइन के बारे में, तैयारी थी कि भाई परहम जो है एच सिक्स खेलते हैं। ओके, गुकेश ने कंटिन्यू किया knight C three, bishop B four, E three variation खेला। सबसे ज़्यादा यहाँ पे क्वीन सी टू खेला जाता है। और Then ये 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 जो पोजीशन है किंग, अब इसमें देखिए जो एच सिक्स जो है वो आपको हमेशा एक तो चीज़ देता है कि क्योंकि आपने बिशप जी फाइव तो वैसे ही बंद कर दिया था तो वहाँ तो और ई थ्री करके वाइट ने वही बंद कर लिया। ये आपको हमेशा एक काउंटर अटैक के लिए मौका देगा कि अगर कभी मौका मिले तो जी फाइव जो है वो इमीडिएटली खेला जा सकता है, ठीक है। और तो यहाँ पर Parham ने खेला C five, bishop D three, castle किया दोनों ने, now D five, और अब यहाँ पर Gukesh ने C into D five, E into D five, D into C five, bishop C five. अब आप देख सकते हो कि ये एक आइसोलेटेड क्वीन पॉन बन चुका है और अकेला क्वीन का प्यादा। और अब Gukesh जो है वो धीरे धीरे जो है पोजिशनल गेम की तरफ उन्होंने अपना ध्यान लगाया। उन्होंने खेला बी थ्री। अब उनका आइडिया ये था कि कैसे भी करके ये स्क्वायर को कंट्रोल में रखना है, जैसे अभी कंट्रोल में है, और इसमें कंट्रोल बेहतर करना है और फिर इस पॉन के खिलाफ खेलना है। के नाइट सी सिक्स, और नाइट सी सिक्स एक नॉवेल्टी थी, इससे पहले जो मैच हुए थे उसमें बिशप ई सिक्स खेला गया था, एक ही मैच हुआ था और वो भी लोअर रेटेड प्लेयर्स के खिलाफ था। तो नाइट सी सिक्स, अब यहाँ पर bishop B two, bishop G four, और यहाँ पर Gukesh पूछ भी लेते हैं भाई कि आप ऊँट लेके आए हैं, क्या आइडिया, यहीं रुकना है, एक्सचेंज करना है या जाना है। एक्सचेंज डेफिनेटली वाइट को फेवर करता है क्योंकि उनका क्वीन जो है वो गेम में आता है। उन्होंने क्या किया, यहाँ पर एक्सचेंज नहीं किया और बिशप एच फाइव खेला। Gukesh ने रुक सी वन खेला। अभी अब अब आपका ये जो पीस है वो डिस्कवर अटैक में आ सकता है। उन्होंने उससे पीछे खींचा bishop B six, now bishop E two, ये इंटरेस्टिंग मूव है, जरूरत पड़ने पे बिशप एक्सचेंज किया जा सकता है, जरूरत पड़ने पर, और ये डी फोर पर एक्चुअली के स्क्वायर पर और अच्छा कंट्रोल लेने की बात है ताकि डी फोर आने ही ना पाए। रुक सी एट, तो now night ए फोर और बिशप को पे अटैक, बिशप गया यहाँ पर सी सेवन। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग मूव खेला Gukesh ने नाइट सी फाइव। अभी आइडिया ये है कि अगर आप यहाँ पे बी सिक्स करते हो तो नाइट डी थ्री आएगा and then knight F four आ रहा है, तो एक्चुअली में फेवर और इस पॉइंट पे प्रेशर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, और या तो आपको बिशप देना पड़ेगा। तो इन्होंने यहाँ पे खेला bishop F three, bishop bishop F three, bishop E five exchange करने के लिए। तो यहाँ पर Gukesh खेलते हैं क्वीन डी टू, यहाँ पे क्वीन ई, अच्छा यहाँ पे अगर मान लो सोचे कि बिशप बी टू मार देते हैं, bishop B two queen B two, अभी भी देखो वो डी फोर जो है वो नहीं आ रहा है because of knight B seven. और अगर वो यहाँ पे बी सिक्स करते हैं तो then वही सेम नाइट डी थ्री, और स्टिल डी फोर नहीं आएगा because of rook C six. तो एक्चुअली वो नाइट के हटने पे उनके नाइट पर अटैक और बहुत सारे प्रॉब्लम हो रहे थे, तो पहले उन्होंने क्वीन ई सेवन खेला। So now knight D three यहाँ पर uh, Gukesh आए और ई फाइव पे प्रेशर डाला कि भाई एक्सचेंज करना तो करिए, क्वीन बी टू। और अभी भी देखिए डी फोर के स्क्वायर पर कंट्रोल जो है बना हुआ है, क्योंकि अभी भी डी फोर अगर कोई ये खेलेंगे तो पहले बिशप सी सिक्स आके क्वीन डी फोर आ जाएगा। तो rook F D eight and now यहाँ पर Gukesh ने बिल्कुल सही खेला, रुक एफ डी वन। Now यहाँ पर फाइनली जो है जिसको आप कहते हैं ना कि जी फाइव एक रिस्क टेकिंग मूव है कि भाई आप एक रिस्क रिस्क ले रहे हैं, राजा को थोड़ा कमज़ोर कर रहे हैं, लेकिन काउंटर अटैक नहीं करेंगे अगर, तो फिर गुकेश इजीली यहाँ पर कंट्रोल लेने वाले थे परहम के ऊपर, ये बिल्कुल क्लियर था। इसके बाद गुकेश ने जो है ने भी एक और स्ट्राइक करना शुरू कर दिया क्वीन साइड से बी फोर। अब चेस जो है ना बोर्ड पर यहाँ पर फिलहाल तीनों हिस्सों में हो रहा था, क्वीन साइड पे भी चालू हो गया, सेंटर पे तो चल ही रहा है, एंड then Parham जो है इस तरफ से कर रहे थे। तो जब बोर्ड अपने तीनों हिस्सों में एक्टिव हो जाए शतरंज का खेल, यूजुअली जो खेल चल रहा हो, तो वहाँ पर एक्चुअली में जज करना पोजीशन को बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इवन बड़े-बड़े प्लेयर्स के लिए जज करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक्यूरेसी वहाँ पर निकालना कि एग्जैक्टली कौन सी चाल सही है बहुत मुश्किल हो जाता है। आपको तीनों हिस्सों का ध्यान रखना पड़ता है। तो ओके, नाई यहाँ यहाँ पर उन्होंने किया ए सिक्स, बट यहाँ पर ए फोर बी फाइव रुक ही नहीं रहा था, क्योंकि एक्चुअली में कभी आप बी फाइव जैसा अगर ब्लैक सोचे कि चलो इनके अटैक को आने नहीं देते, बी फाइव खेलते, तो प्रॉब्लम यह है कि आपको सी फाइव का स्क्वायर सरेंडर करना पड़ेगा, सी फाइव आपकी वीक हो जाएगी, तो इसीलिए वो बी फाइव जैसा मूव आ ही नहीं सकता था, तो ब्लैक रोक ही नहीं सकता था। उन्होंने किया A six, A four, queen D six. तो नाउ यहाँ पर आया मूव बी फाइव और नाइट ई सेवन, और यहाँ पर गुकेश ने गुड मूव खेला ए, ए फाइव। अभी थ्रेट है कि even A six B six जा सकते हैं। फाइनली यहाँ पर एक्सचेंज करना पड़ा, queen B five, knight C six, rook A one. अभी जरूरत पड़ने पर जो है यहाँ पर बी, अब देखो यहाँ पे अगर आप देखो तो ब्लैक अच्छा है, वाइट अच्छा है, यहाँ पे भी प्रेशर है, यहाँ पे भी प्रेशर है, और पोजीशन अच्छा लग रहा था। लेकिन इसके बाद थोड़ा सा ट्विस्ट आना शुरू होता है। परहम ने खेला रुक सी सेवन और गुकेश ने जी थ्री किया। जी थ्री का पर्पस शायद किंग के लिए, बिशप के लिए जगह बनाना है। और अब यहाँ पर एक्चुअली में हुआ ये कि इसकी वजह से डी फोर मिल गया। जैसे डी फोर आया पोजीशन में, ये वो पोजीशन थी जहाँ पर गुकेश को खेलना था नाइट ई वन। ये ये एनालिसिस में दिखता है कि ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, because in future जरूरत पड़ने पर नाइट सी टू भी आके इस पॉइंट पर अटैक कर सकता है। बट गुकेश गए यहाँ पर knight B two, knight D five, knight C four and then queen E six. और यहाँ पर एनालिसिस ये कहता है कि एक्चुअली में ब्लैक ने ठीक ठाक पोजीशन कर ली है अपनी। अब इसमें एक खतरा था uh, गुकेश के लिए कि अगर आप देखो तो गुकेश के पीसेस बड़े अच्छे हैं यहाँ पे, लेकिन एक खतरा यह है कि क्वीन अभी आप देखिए कहाँ पे अटैक कर रहा है, एच थ्री, ये पॉन इसी तरफ आ रहे हैं और ई थ्री पर आ, मतलब ऐसा जरूरत पड़ सकती है कि किंग के ऊपर थोड़ा अगर अटैक हुआ तो सिर्फ बिशप यहाँ पे अकेला है। अब आप देखिए क्या हुआ, इन टू डी फोर गुकेश ने पॉन मार लिया और गुकेश जो है यहाँ पर एक पॉन अप हो गए। बट यहाँ पर नाइट सी थ्री आया, गुकेश ने खेला queen B six, knight D one, queen C seven, but queen E one की एंट्री मिल गई। मतलब ये एक्सचेंज बुरा नहीं था, बट क्वीन की एंट्री मिल गई नाइट के शेल्टर में। King H two, now queen F two check, pawn बराबर हो गया, बिशप जी टू गया। So now rook into D four, queen into B seven, rook into C four, rook into D one and then rook C two. अब ये पोजीशन जो थी, अगर आप देखिए ये जो एक्सचेंज किया गुकेश ने, उसमें गुकेश को ये पास्ट पॉन तो मिल गया, ठीक है, अच्छी बात है, बट उनका यहाँ पे एफ टू का बहुत ही क्रूशल पॉइंट गया और ये दो पीस सेवन्थ रैंक पे पहुंच के फिलहाल चेकमेट कर रहे हैं। तो ये बिशप का पावर भी आपका कमजोर हो गया। ये किंग वीक जरूर है लेकिन आपके पीसेस तो खुद को बचाने में बिजी हो जाएंगे। तो ये जो एक्सचेंज था ये Gukesh के लिए थोड़ा सही पड़ा नहीं। तो रुक जी वन खेला। अच्छा, रुक सी टू की जगह ये नाइट ए फाइव वगैरह नहीं आ रहा था because यहाँ पर चेक, सॉरी ये भी आ जाता ऊपर। हाँ, रुक डी एट ये एक्चुअली में वाइट के लिए विनिंग पोजीशन आ जाती। तो रुक सी टू खेला उन्होंने, तो now rook G one, still knight A five possible नहीं है, चेक दे के मार देंगे। तो उन्होंने खेला नाइट डी फोर, बट ये पूरा क्रिटिकल लग रहा था क्योंकि आने वाले टाइम में नाइट एफ फाइव आ रहा था, फिर जी थ्री पे अटैक था और ऐसा लग रहा था यहाँ पे कि Gukesh शायद एक मैच और तो नहीं हार जाएंगे। उनके पास सिर्फ एक उम्मीद थी, ये पॉन। किंग एच वन खेला यहाँ पर, आ, नीचे आए वो। एंड now for example यहाँ पे वो क्वीन बी एट चेक दें, किंग एच वन यहाँ पे करें तो नाइट एफ थ्री बहुत ही डेंजरस हो जाएगा। तो इसीलिए वो पहले से जो है वो किंग एच वन हट गए ताकि चेक वेक का पंगा ना रहे वहाँ पे। और तो नाइट एफ फाइव खेला, अभी नाइट जी थ्री का थ्रेट था। तो अब Gukesh ने खेला queen B eight check, G three के स्क्वायर को कवर भी किया, किंग जी सेवन, उन्होंने पॉन बढ़ दिया ए सिक्स। यहाँ पे शायद जी फोर खेलना ठीक रहता, knight G three, king H two और ये गेम अभी इक्वल था। बट Gukesh ने ए सिक्स खेला और इसके बाद एक्चुअली में अच्छा ये ये पोजीशन था जहाँ पे नाइट जी थ्री मारना था, चेक, किंग पीछे जाता, नाइट एफ फाइव। अब ये पोजीशन क्यों विनिंग है एक्चुअली में कि यहाँ पे अब क्या करना है उनको, ये रुक को यहाँ पे लगाना है पहली बात तो अभी, और अगर ये क्वीन यहाँ से हटा भी तो एक मेट इन थ्रेट लगी है, वो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। ए सेवन, जैसे रुक ए टू लगाया, अभी ए एट क्वीन अगर बनाया तो रुक ए एट क्वीन एट, और आप सोचिए कैसे चेकमेट हो रही है। Queen F four check, king H one, knight G three check, king H two, knight F one double check, king H one और क्वीन एच टू से चेकमेट हो जाता है। तो एक्चुअली में जब उन्होंने रुक ए टू खेला परहम ने, तब परहम को पहले नाइट जी थ्री वाला वेरिएशन जो है वो इस्तेमाल कर लेना था यहाँ पे, और ये पोजीशन ला के फिर रुक ए टू खेलना था, तो ये विनिंग था। और अगर वो पॉन नहीं भी बढ़ते तो अगर वो आगे चल के एच फाइव वगैरह से मैच जो है वो ख़त्म हो जाता। खैर रुक ए टू खेला इन्होंने, जैसे ही रुक ए टू खेला तो यहाँ पर सबसे पहले तो Gukesh को इक्वालिटी मिल गई, क्वीन ई फाइव चेक, और यहाँ पे किंग जी एट जाते, ये ड्रॉ था। बट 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 यहाँ पर हुआ एक ट्विस्ट और परहम ने एक टैक्टिकल ब्लंडर कर दी। परहम ने यहाँ पे खेला किंग जी सिक्स और ये जो चाल थी ये भारी पड़ गई परहम के ऊपर। और अब आपकी बारी है, सोचिए कि Gukesh ने क्या खेला होगा। और इसलिए मैं Gukesh की तारीफ़ करूंगा कि इतना ख़राब टूर्नामेंट जा रहा था लेकिन उन्होंने अंत तक खेला और वाकई खेल जीतता वही है जो ज़्यादा अच्छा खेलता है। भले आप कुछ भी बोलें कि ये बेहतर था वो बेहतर था, लेकिन जीतता वही है जो ज़्यादा बेहतर खेलता है। और यहाँ पर अब Gukesh ने क्वालिटी चालें चलना शुरू की। सबसे पहले जी फोर, नाइट को हटना होगा। अब नाइट जी थ्री नहीं जा सकते क्योंकि एक ब्लंडर है, क्वीन इंटू जी थ्री मार दिया जाएगा क्योंकि क्वीन जी थ्री पे bishop E four discovered check आएगा और क्वीन मर जाएगा यहाँ पर। सो यहाँ पे जी फोर पे नाइट ई थ्री गए वो, जैसे ही नाइट ई थ्री गए, so now bishop E four, bishop activate हो गया। और यहाँ पर Parham के पास बहुत ज़्यादा कुछ था नहीं, पीछे की तरफ जाते तो अभी तो चेकमेट लगी हुई है, तो एफ फाइव फोर्स है। Now queen D six check, king F five, so यहाँ पर उन्होंने हमारा जी इंटू एफ फाइव। अभी भी देखिए नाइट से कुछ चेकमेट वगैरह कुछ भी जो है वो नहीं आ रहा है। uh, ये स्क्वायर ये स्क्वायर सब कंट्रोल पे, कोई चेक तक नहीं आ रहा है। तो और वहाँ पे चेकमेट लगी हुई है, तो उन्होंने खेलना पड़ा यहाँ पे G four, now queen E six check, king F eight, queen F six check, यहाँ पे खेला king G eight, now bishop D five check, और यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया Parham ने, क्योंकि अगर वो नाइट डी फाइव मारते भी तो भी रुक जी फोर आ रहा है। तो सडनली जो ये मैच उनके हाथ से गया, देखिए एक छोटी सी चाल है, ऐसा लगता है कि सब कुछ कंट्रोल में है, लेकिन वो जो पॉन का फेयर है कि वो पॉन क्वीन बन सकता है, उसके वजह से रुक ए टू जाना पड़ा। और उसके बाद जो है Gukesh ने शानदार फिनिश किया। उसके बाद तो Gukesh ने कोई मौका जो है वो दिया ही नहीं Parham को। तो ये मैच अच्छा था, शुरू से Gukesh अच्छा कर रहे थे और उसके बाद Parham की वापसी होती है, Gukesh का राजा थोड़ा अकेला रह जाता है, उस पर हमला होता है, बट वहाँ पे Parham जो है आ, क्योंकि Gukesh के पास जो पास्ट पॉन था उसको संभालने में चूक जाते हैं और Gukesh की गेम में वापसी होती है। और एक शानदार जीत के साथ मैं यही बोलूँगा कि इससे कॉन्फिडेंस भी लौटेगा। खेल में आने वाले जो पाँच राउंड बचे हुए हैं, तो निश्चित तौर पर Gukesh के लिए एक अच्छा संकेत है कि वो टूर्नामेंट को अभी भी हाई नोट में ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी बड़े-बड़े खिलाड़ियों से उनका मुकाबला जो है वो होना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh Jain. जय हिंद दोस्तों।